उत्पत्ति अध्याय पंद्रह उत्पत्ति अध्याय पंद्रह इब्राहिम के साथ यहोवा के वाचा बांधने का वर्नन इन बातों के पस्चात यहोवा का यहा वच्चन दर्शन में अब्राहम के पास पहुँचा कि हे अब्राहम मत डर तेरी ढाल और तेरा अत्यमत बड़ा फल मैं हूँ अब्राहम ने कहा हे प्रभु यहोवा मैं तो निर्वन्ष हूँ और मेरे घर का वारिस यह दमिश्की एलीजेर होगा सो तु मुझे क्या देगा और अब्राहम ने कहा मुझे तो तुने वश्च नहीं दिया और क्या देखता कि मेरे घर में उत्पन हुआ एक जन मेरा वारिस होगा तब यहोवा का यहोचन उसके पांस पहुँचा कि यह तेरा वारिस नहोगा तेरा जो निजपुत्र होगा वही तेरा वारिस होगा और उसने उसको बाहर ले जाके कहा, आकाश की ओर दुरुष्टी करके तारागन को गिन, क्या तू उनको गिन सकता है? फिर उसने उसे कहा, तिरा वन्ष ऐसा ही होगा. उसने यहोवा पर विश्वास किया, और यहोवा ने इस बात को उसके लेखे में धर्म गीना. और उसने उससे कहा, मैं वही यहोवा हूँ, जो तुझे कस्तियों के उर नगर से बाहर ले आया, कि तुझको इस देश का अधिकार दू. उसने कहा, हे प्रभु यहोवा, मैं कैसे जानू कि मैं इसका अधिकारी हूँगा? यहोवा ने उससे कहा, मेरे लिए तीन वर्ष की एक कलोर और तीन वर्ष की एक बकरी और तीन वर्ष का एक मेंधा और एक पिंडुक और कबुतर का एक बच्चाले. और इन सभों को लेकर उसने बीच से दो टुकडे कर दिया, और टुकडों को आमने सामने रखा, पर चडियों को उसने टुकडे न दिया, और जब बासाहरी पक्षी लोथों पर जपते, तब अबराम ने उन्हें उड़ा दिया. जब सुरिय अस्त होने लगा, तब अबराम को भारी नीद आये, और देखो, अत्यंत भय और महा अंधिकार ने उसे चालिया. तब यहवा ने अबराम से कहा, यह निश्चे जान कि तेरे वंश पराय देश में परदेशी होकर रहेंगे, और उस देश के लोगों के दास हो जाएंगे, और वे उनको चार सो वर्ष दुख देंगे, फिर जिस देश के विदास होंगे, उसको मैं दंड दूँगा, और उसके पश्चात वे बड़ा धन वहां से लेकर निकलाएंगे, तू तो अपने पित्रों में कुशल के साथ मिल जाएगा, तुझे पूरे बढ़ हुआ, और ऐसा हुआ कि जब सुरिय अस्त हो गया, और घोरंधकार छा गया, तब एक अंगेठी जिसमें से धुआ उठता था, और जलता हुआ पलिता देख पड़ा, जो उन टुकुडों के बीच में से होकर निकल गया, उसी दिन यहवा ने अबराम के साथ यह वाचा बा परीजियों, कदमोनियों, हित्यों, परीजियों, रपायों, एमोरियों, कनानियों, गरगाशियों और यबूसियों का देश मैंने तेरे वश को दे दिया है।